Hello everyone, in this video I am going to discuss uh, between between and among. Okay, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशन है हमारा Between and Among. इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत ही दोनों में मतलब कंफ्यूजन होता है कि किसका कहाँ यूज़ करें, ठीक है। बट I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद ये सारा आपका जो कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, बिना भगाए हुए देखें, ताकि आपको एक एक रूल समझ में आए, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे Between के बारे में, ठीक है। Between का फर्स्ट रूल है हमारा कि Between का देखिए यूज करते हैं, समझ लीजिए my dear students, दो के बीच में, ठीक है ना। तो हम लिख सकते हैं in the middle of, in the middle of two persons और थिंग्स, टू पर्सन्स और थिंग्स, ओके। मतलब दो पर्सन और थिंग्स के लिए जनरली हम लोग किसका यूज कर सकते हैं, Between का यूज कर सकते हैं। मतलब Between और Among में Between का यूज करेंगे। जैसे हमने बोला एग्जाम्पल, ठीक है, सारा चीज एग्जाम्पल से समझेंगे। Nepal lies, lies means what, अवस्थित, ब्लैंक इंडिया एंड चाइना। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि इंडिया और चाइना है, दो देश है, और दो के लिए हम किसका यूज करेंगे, Between का यूज करेंगे। ओके, किसका यूज करेंगे, Between का यूज करेंगे। मतलब नेपाल अवस्थित है भारत और चाइना के बीच में, ठीक है ना। So we should use between here because two country का यहाँ दिया हुआ है नेम। सेकेंड एग्जाम्पल अगर हम बोले, she is sitting between, between को ऐसे भी लिख सकते हैं, Between राम एंड श्याम, ठीक है ना, Between राम एंड श्याम। तो Ram and Shyam here two person दिखा रहा है क्या, दो पर्सन, तो दो के लिए हम Between का यूज बिल्कुल कर सकते हैं, it is absolutely right. Okay, देखिए दिक्कत हमको यहाँ नहीं होता है, दिक्कत होता है कभी-कभी कि दो से अधिक के लिए भी हमारा Between use हो सकता है, ठीक है ना। आइए एक और बेहतरीन रूल समझते हैं। आज के बाद ध्यान रखिएगा कि प्रीपोजिशन Between हो, ठीक है, कोई भी प्रीपोजिशन हो, Between हो या अदर प्रीपोजिशन हो, ठीक है, Between और अदर प्रीपोजिशन के बाद ध्यान रखिएगा, अदर प्रीपोजिशन के बाद हमेशा जो केस यूज होता है हमेशा ऑब्जेक्ट का यूज होता है, यानी आप कह सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है। Between या अदर प्रीपोजिशन के बाद कौन केस का यूज किया जाता है, ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है। ऑब्जेक्टिव कहने का जैसे आई का मी होता है ना, तो आई हम नहीं यूज करेंगे, मी यूज करेंगे, ठीक। ही अगर दिया है, जैसे एग्जाम्पल से इसको क्लियर समझते हैं, ठीक है। आइए यहाँ कुछ एग्जाम्पल लिखते हैं और एग्जाम्पल तो यहाँ देखिए हमने कुछ एग्जाम्पल लिखा है कि हमने बोला कि Between हो चाहे कोई दूसरा प्रीपोजिशन हो, उसके बाद हमारा ऑब्जेक्टिव केस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल। ये नहीं कि आप प्रीपोजिशन से पढ़िए, आप प्रोनाउन को भी पढ़ सकते हैं कि अगर प्रोनाउन है तो हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है, क्योंकि नाउन राम वगैरह रहे, नाम रहे तो वो तो राम का राम ही होता है, चाहे नाम कोई भी हो। बट जब प्रोनाउन आएगा, जैसे ही आएगा तो ही नहीं लिख सकते, हिम लिखना पड़ेगा। जैसा ये क्वेश्चन समझते हैं, Between you and I रहे तो यू तो जानते हैं, Between सबसे पहले क्या है, प्रीपोजिशन है। यू तो जानते हैं कि ऑब्जेक्ट लिखिए या सब्जेक्ट लिखिए, इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है क्योंकि ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट दोनों यू होता है। बट यहाँ आई गलत है, आई के प्लेस पर हमको लिखना पड़ेगा मी। क्यों लिखना पड़ेगा? क्योंकि यहाँ प्रीपोजिशन है and I know very well, we know very well कि यहाँ प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है। सेकेंड सेंटेंस है कि there is friendship between he and, sorry यहाँ देखिए, there is friendship between he and she. अब देखिए Between यहाँ भी है तो ही एंड सी नहीं, ही का हम कर देंगे क्या, हिम, और यहाँ का कर देंगे हर कर देंगे। I hope कि क्लियर हो रहा होगा क्योंकि प्रीपोजिशन है। अब हमने Between ना लिख के दूसरा प्रीपोजिशन लिखा है, देख सकते हैं आप भी, प्लीज टॉक टू अस, तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि टू क्या है, प्रीपोजिशन और अस है, ठीक। अगर यही रहता कि प्लीज टॉक टू we तो गलत हो जाता। ओके, I hope कि क्लियर हो रहा होगा। जैसे हम बोले ही लाफ्ड, ध्यान दीजिएगा, एट आई, मान लीजिए हम लिखे आई तो आई गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है। ओके, किसका यूज किया जाता है? ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है। आइए हम आगे देखते हैं, आगे समझते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट, मतलब ये रूल जो हम बताने वाले हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लिखा हुआ है, देख सकते हैं, we can use between for more than two persons और things to show reciprocal relationship. देखिए जनरली Between का यूज हम दो के लिए करते हैं, बट जहाँ रिले-, रेसिप्रोकल रिलेशनशिप, पारस्परिक संबंध बताना हो तो वहाँ दो से अधिक भी हम यूज कर सकते हैं। जैसे देखिए फ्रेंडशिप हो, दोस्ती, पार्टनरशिप, अलायंस, ठीक है, एग्रीमेंट, कॉन्ट्रैक्ट, ट्राई सीरीज, अगर ये सब वर्ड आपको मिल जाए तो हम Between का भी यूज कर सकते हैं। Among तो करेंगे ही करेंगे, मतलब Among यहाँ सही है, बट समझिए अगर Between भी दिया हुआ है ना ऐसे वर्ड में, मतलब ऐसे सेंटेंस में, तो हमारा Between भी क्या होता है, सही होता है, कोई गलत नहीं होता है। जैसे देखिए there is a contract, contract word आया है, ठीक है ना, Between these twenty persons, बिल्कुल ट्वेंटी पर्सन्स है, बट यहाँ दिया हुआ है कंट्रैक्ट, that's why ये हमारा सेंटेंस बिल्कुल सही है। क्या यहाँ हम Among का यूज नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं, Among तो सही है और बेटर भी है, बट Between दिया हुआ है तो आप उसको गलत नहीं कर सकते हैं, Between भी सही है अगर ये सब वर्ड आ जाए तब। There is a, uh, contract among these twenty persons, बिल्कुल सही है, हमने तो अभी बताया कि आप Among और Between दोनों का यूज कर सकते हैं इस सेंस में, ठीक है।
थर्ड क्वेश्चन है you have to make a choice. देखिए बट यहाँ नोट करके लिख लीजिए, जब चॉइस वाला बात हो ना, चॉइस वाला बात हो, तो हम हमेशा Between का ही यूज करते हैं। हम हमेशा किसका यूज करते हैं, Between का ही। You have to make a choice blank Amit, Vijay and Ajay, तो यहाँ हम यूज करेंगे Between का ही। अब ऐसे भी समझिए ना, आगे हमारा एंड लगा है, और आज के बाद ये भी ध्यान रखिएगा, आप कंजंक्शन यदि पढ़े होंगे कि हम लोग यदि आगे एंड रहे, ठीक है, मतलब Between के साथ एंड का ही यूज करते हैं, या एंड आगे रहे तो आप Between का ही यूज करिएगा। तो चॉइस के लिए हमारा बिल्कुल सही है Between, ठीक है। I hope कि यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आइए अब हम समझते हैं Among के बारे में, ठीक है ना। अब हम समझते हैं Among के बारे में, ठीक है। यानी Among, देखिए चार वर्ड होता है, Among, Amongst, आप सुने होंगे, ठीक है, Amid and Amidst, Amidst, ठीक है। ये चार वर्ड है और बहुत ही खूबसूरत इसका मतलब रूल है, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। सबसे पहला बात कि ये चारों का यूज, ठीक है, दे हम लिख देते हैं दे, ठीक, they all are, ठीक है, they all are used for more than two persons, two persons और थिंग्स। कहने का अर्थ है कि इन चारों का यूज हम करेंगे किसके लिए, दो से अधिक पर्सन्स के लिए या दो से अधिक थिंग्स के लिए, ठीक है ना। दो रहेगा तो हम तो Between का करते ही करते हैं, बट दो से अधिक रहेगा तो हम चारों का यूज कर सकते हैं। चारों में अंतर आप समझिएगा, थोड़ी देर में आपको हम समझाने वाले हैं डिफरेंस क्या है दोनों, मतलब Among, Amongst, Amid और Amidst में, ठीक है। बट ध्यान रखिए कि हमेशा इन चारों का यूज दो से अधिक के लिए किया जाता है। कितने के लिए किया जाता है, दो से अधिक के लिए किया जाता है। आइए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं अच्छे से। आप देख सकते हैं यहाँ हमने एग्जाम्पल लिखा है, the students he is the most handsome, ठीक है। The most आया है तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ सुपरलेटिव डिग्री है, and we know very well, बहुत पहले से हम जानते हैं कि सुपरलेटिव डिग्री का तो यूज हमेशा दो से अधिक के लिए किया जाता है। तो एक बात यहाँ समझिए कि यहाँ क्या यूज कर सकते हैं, तो क्या यहाँ Among सही है? बिल्कुल सही है। क्या यहाँ Amongst सही है? बिल्कुल सही है। Amongst भी हो सकता है, Among भी हो सकता है, Amid भी हो सकता है एंड Amidst भी हो सकता है। क्या हो सकता है? Amidst भी हो सकता है। ये चारों यहाँ चारों ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। हम यहाँ थोड़ा सा नोट करके लिखे हैं कि बिफोर कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट से पहले, मतलब जो इससे पहले जो कॉन्सोनेंट वर्ड आएगा तो हम चारों का यूज कर सकते हैं, दो से अधिक के सेंस में। Before consonant starting word we can use among, amongst, amid and amidst, ठीक है। अच्छा जी, एक बात थोड़ा सा समझिएगा, ये तो आपका कॉन्सोनेंट है तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन बिफोर थोड़ा सा यहाँ समझिए, before vowel, before vowel starting word, ठीक है, word we can use only amongst and amidst, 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 ठीक है ना। मतलब यदि हमारा किससे स्टार्टिंग हो my dear students, vowel से स्टार्टिंग हो, जैसे यहाँ क्या था आप देख सकते हैं टी एच ई था, और ये है क्या, कॉन्सोनेंट है। लेकिन यदि हमारा कोई वॉवेल स्टार्टिंग हो तो उससे पहले हम एमोंग या ये एमिड का यूज नहीं करेंगे, किसका यूज करेंगे, Amongst या एमिड्स का। थोड़ा सा समझिएगा, यहाँ वॉवेल से तो हम चारों लिख सकते हैं, this four all, मतलब ऑल आर करेक्ट, चारों सही है। लेकिन जब हमारा कॉन्सोनेंट है तो केवल हम दो का ही यूज कर सकते हैं, या तो Amongst, याद रखिए जिसमें एस टी लगा हो। जैसे देखिए एग्जाम्पल हम लिखते हैं, एग्जाम्पल से आप बहुत अच्छे से समझ जाइएगा। हमने यहाँ एग्जाम्पल दिया आपको, आप एग्जाम्पल से ही देखिए, ऐसे क्वेश्चन को आप एग्जाम्पल से ही समझिए, क्योंकि बिना एग्जाम्पल के हम नहीं समझ सकते हैं। जैसे हमने बोला our sons, अब आप देख सकते हैं कि आवर लिखा हुआ है, आवर है क्या जी, तो आवर हमारा भवेल है, ठीक है। Ram is the best, Ram is the best, ठीक है। तो यहाँ हम या तो यूज करेंगे Amongst का, या तो यूज करेंगे Amongst का, या तो यूज करेंगे Amidst, या तो यूज करेंगे Amidst का, ठीक है ना। अगर हम ये दोनों का यूज नहीं करेंगे, मान लीजिए हम यूज कर दिए एमोंग का, तो वो गलत है, ठीक है ना। एमोंग भी यहाँ गलत है और एमिड भी गलत है। कब गलत है, जब हमारा किससे स्टार्ट हो, वॉवेल से स्टार्ट हो, ठीक है ना। अगर वॉवेल हो तो हमारा ये दोनों गलत है। सही कौन सा होगा, या तो आप Amongst लिखिए, ठीक है, या Amidst लिखिए, तब जाकर सही होगा। लेकिन कॉन्सोनेंट में अगर कॉन्सोनेंट आए, जैसे हमने एग्जाम्पल लिखा है, कॉन्सोनेंट आए तो हमारा चारों, ठीक है, मतलब कहने का मतलब एमोंग भी सही है, Amongst भी सही है, ठीक है, एमिड भी सही है, ठीक है, एंड Amidst भी सही है, ठीक है ना। Amidst भी क्या है, सही है, बिल्कुल सही, जब कॉन्सोनेंट आए तब। I hope कि क्लियर हो रहा होगा, यहां तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है।
आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं, एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल। देखिए हमने यहाँ एक एग्जाम्पल लिखा है, you are sitting blank us and talking against us, ठीक है। तो यहाँ हम यूज करेंगे, देखिए अस है बाबू, अस है तो अस मतलब यहाँ क्या है, वॉवेल है, तो या तो आप Amongst का यूज करिए या तो Amidst का यूज करिए, आप Among का यहाँ यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। I hope कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में।